ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। अक्सर एक मशहूर कहानी सुनाई जाती है, बादशाह के दरबार में गायक अपना गीत पेश करता है तो बादशाह उसे खुश होकर कहता है कि आपके इस गाने से बादशाह बहुत खुश हुआ, लिहाजा तुम्हें बतौर इनाम जेवरात दिए जाते हैं। गायक यानी गुलूकार खुश होकर और जोर से गाने लगा। बादशाह ने फिर कहा कि तुम्हें बतौर इनाम महल दिया जाता है। फिर गाने लगा तो जमीन जायदाद लाखों रुपए का पैकेज दिया जाता है। महफिल खत्म हुई और गाने वाला अपने घर चला गया। गाने वाला बहुत खुश था क्योंकि बादशाह ने कई उसे कई सारे इनामात दिए थे, लेकिन कई दिन गुजर गए पर बादशाह ने जो ऐलानात किए थे उसके मुताबिक कोई भी इनाम अभी तक घर नहीं पहुंचा था। आखिरकार खुद गायक यानी गुलूकार बादशाह के दरबार में जा पहुंचा और पूछने लगा कि कई बार मुझे आपने कई बार कई इनामात देने का ऐलान किया था पर मुझे अब तक कुछ भी नहीं मिला। तो बादशाह ने जो बात गायक गुलूकार को सुनाई मौजूदा हालात को वाज़ेह करने वाली है। बादशाह ने कहा कि कैसा इनाम कैसा पैकेज है, तुमने तो मेरे कानों को खुश किया था, मैंने भी तेरे कानों को खुश किया, बीच में कहां से ये लेना देना आ गया। कहने का मतलब यह है कि वजीर आजम की जानिब से जो बड़े बड़े पैकेजेस का आवाम की खिदमत में पेश किए जा रहे हैं पर लाखों मजदूरों का जिक्र कहीं नजर नहीं आ रहा। क्या वाकई जितने भी पैकेजेस दिए गए यानी कि राहत पैकेजेस का ऐलान किया जा रहा है, क्या कुछ रुपया इन मजदूरों के जेब तक पहुंचा है? वजीर आजम वैसे भी आवाम से मुखातिब होते हैं तो कुछ नया कह गुजरते हैं, भले आवाम को पेट पेट भर खाना मिले ना मिले, कुछ तो नया सुनने को जरूर मिलता है। एक बार फिर वजीर आजम ने अपने दिगर ऐलानात की तरह कुछ नए नारे लगाए, कुछ नए अल्फाजों को इस्तेमाल किया। उन्होंने उन सवालों के जवाब दरअसल नहीं दिए जिनके जवाब हम सुनना चाहते थे। पूरा देश आज भूखे बेबस मजबूर गरीब मजदूरों के बारे में सुनना चाहते थे। आखिर क्या होगा इन मजदूरों का, कब खत्म होगा लॉकडाउन और, और कितना तवील किया जाएगा लॉकडाउन को। मोदी जी ऐलान तो कर रहे हैं पर खर्च के लिए आखिर पैसा आएगा कहां से? अगर हिसाब का खाता खोलकर देख ले तो हुकूमत ने पौने दो लाख करोड़ रुपए अपने खाते से खर्च का ऐलान कर चुकी है और रिजर्व बैंक के जरिए भी उसने आठ लाख करोड़ रुपए बाजार में डालने का इंतजाम भी किया है। दोनों जोड़ ले तो लगभग दस लाख करोड़ रुपए का ऐलान पहले ही किया जा चुका है और पैकेज का आधा हिस्सा यानी सिर्फ दस लाख करोड़ रुपए और खर्च होना है। लेकिन बात इतनी मामूली भी नहीं है कि दस लाख करोड़ यानी दस ट्रिलियन आसान जुबान में समझे तो दस के आगे बारह जीरो सीफर लगाना लगाना पड़ता है और पहले के दस भी अभी पूरे तो खर्च नहीं हुए हैं, वो भी सिस्टम में आएंगे, बैंकों से निकलेंगे, बिजनेस में जाएंगे, खर्च होंगे। जब जेब से उस जेब में जाएंगे तो तभी माना जाएगा न कि पैसा काम पर लगा है। टोटल रकम जोड़ ले तो बीस लाख करोड़ का मतलब है महीने में बीस लाख कमाने वाले एक करोड़ लोगों की तनख्वाह, दो लाख कमाने वाले दस करोड़ लोगों की तनख्वाह, बीस हजार कमाने वाले सौ करोड़ लोगों की तनख्वाह, यानी 135 करोड़ के देश में हिस्सा बांटते हैं तो करीब पंद्रह हजार रुपए हर एक के पल्ले में पड़ जाएंगे। सोशल मीडिया के माहिरीन ने यह भी कह दिया है कि जिस हिसाब से लाखों करोड़ों रुपए का पैकेज का ऐलान किया गया है, सबके अकाउंट में पंद्रह पंद्रह लाख पहुंच चुके हैं। मतलब उसी गायक और राजा की तरह और कहानियां तो आठ परसेंट मईशत तरक्की करने की तक सुनाई जा रही हैं। वजीर आजम बहुत कुछ कह गए और अक्सर देश के लोगों को ख्वाबों की दुनिया के साथ परियां परलोक की कहानी लगने लगी। अक्सर कहा जाता है कि भारत किसानों का देश है, मजदूरों का देश है, पर, पर शायद मोदी जी को इसका ख्याल नहीं रहा कि वह कुछ बात मजदूर किसानों के बारे में बोलना है या जानबूझकर भुला दिया, क्योंकि भारत देश तो सरमाएदार और मीडिया चला रही है और गरीब जनता, मजदूर किसान या तो भुखमरी से मर रहे हैं या फिर खुदकुशी करके मर रहे हैं। जिन लाखों करोड़ों रुपए के पैकेज सरकार क्या नए रास्ते से पैसा जुटाएगी, नए नोट छापेगी, कर्ज उठाएगी या फिर वो पहले से तय किसी खर्च को रोककर वो रकम इस पैकेज पर खर्च करने जा रही है। इन सवालों के जवाब यानी पैकेज का पूरा ब्यौरा सामने आने तक बाद ही में ही तय हो पाएगा कि देश को, इकोनॉमी को, उद्योग और व्यापार को, गरीबों और किसानों को और नौकर पेशा या अपने कारोबार में लगे मिडिल क्लास को तारीख के इस सबसे बड़े पैकेज से क्या मिलने जा रहा है। पिछले ऐलानात पर नजर सानी करने से यह लगता है कि यह भी एक महज जुमला साबित ना हो, क्योंकि गरीब मजदूर की जिंदगी भारत देश में सिसक सिसक कर दम तोड़ रही है और यही सच्चाई है, भले ही अंधभक्तों को बात कितना ही नागवार क्यों ना गुजरे। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।